परिचय रिया की मा किरानी की दुकान पर सामान लेने गई हैं रिया अपने चोटे एक साल के भाई दुरुफ के साथ घर पर है रिया अपना ग्रही कारे करने में व्यस्त है वह शरार्थी दुरुफ को चुपके से कमरे से बाहर जाते हुए नहीं देख पाती कुछ समय बाद रिया अपने भाई के चिलाने की आवा सुनती है वहाँ हडबड़ा हड में अपने कमरे से बाहर आती है और देखती है कि रसोई में दुरुफ की उंगली से फोन बै रहा है वो दुरुफ को शान्त करती है और उसकी उंगली को धोकर उस पर पट्टी बांध देती है वो अपनी मा को फोन करके दुरघटना के बारे में बताती है और उन्हें तुरंत घर वापस आने को कहती है इस अध्याय में आप सुरक्षा के नियमों और प्रात्मिक चुकिसा के बारे में जानेंगे आओ सीखें निमने के लिए सुरक्षा के नियमों की सूची बनाना सड़क, बस, घर और स्कूल के लिए प्रात्मिक चुकिसा को परिभाशित करना प्राथमिक चुगिस्सा के लिए करने योगे और ना करने योगे बातों की सूची बनाना सुरक्षा जीवन अन्मोल है घर, स्कूल, खेल के मैदान या सड़क पर एक मामूली सी लापरवाही हमारे जीवन को हानी पहुँचा सकती है कुछ साधारण सुरक्षा के नियमों को अपना कर हम जीवन की सुरक्षा कर सकते हैं सड़क पर सुरक्षा जब हम याता-यात के नियमों की अंदेखी करते हैं तो दुरघटनाए होती हैं सड़कों पर सुरक्षित चलने के लिए यहां कुछ सुझाओ दिये गए हैं हमें हमेशा चलने के लिए फटपात का उपयोग करना चाहिए सड़क पार कर दिंग के लिए जीबरा क्रॉसिंग का ही प्रयोग करना चाहिए सड़क पार करते समय अपने से बड़ों की मदद लेनी चाहिए सड़क पार करते समय सबसे पहले दाइं और उसके बाद बाइं और और फिर दोबारा से दाइं और देखकर ही सड़क पार करनी चाहिए यातायात बत्ती सड़क पर हमारी सुरक्षा के लिए यातायात संकेत होते हैं हमें हमेशा उनका पालन करना चाहिए सबसे उपर लाल बत्ती वानों को रुकने का संकेत देती है सबसे नीचे हरी बत्ती वानों को आगे चलने का संकेत देती है और बीच वाली पीली बत्ती इंतिजार करने का संकेत देती है याता यात की बत्ती लाल होने पर ही पैदल वाले यातियों को तड़क पार करनी चाहिए आओ खेलें सही विकल्प पर क्लिक करें बस में सफर करते समय सुरक्षा बस जन परिवहन का एक साधन है एक बस दुरगटना होने पर एक ही बार में अनेक जिन्दगियां खत्रे में आ सकती है इसलिए बस में सुरक्षित यात्रा करने के लिए कुछ नियमों का पालन करना चाहिए वे नियम हैं बस में चड़ने के लिए एक पंक्ती बनानी चाहिए पंक्ती में खड़े होकर धक्का मुक्की नहीं करनी चाहिए चलती बस में चढ़ने उतरने की कोशिश नहीं करनी चाहिए चलती बस में से अपने सिर और हाथ बाहर नहीं निकालने चाहिए घर पर सुरक्षा घर एक ऐसा इस्थान है जहां हम अपने प्रिये जनों के साथ रहते हैं कुछ साधारण नियमों को अपना कर आप अपने घर को तुरक्षित रख सकते हैं ये नियम हैं सीडियों पर उपर नीचे नहीं भागना चाहिए बड़ों की उपस्तिती में ही केंची या अन्ने धारदार रौजारों का प्रयोग करना चाहिए वस्तूं को प्रयोग करने के बाद वापस उसी स्थान पर रखना चाहिए माचिस के साथ नहीं खिलना चाहिए बड़ों की उपस्तिती में ही पठाखे चलाने चाहिए करन को चालू या बंद नहीं करना चाहिए. बिजली के सौकिट को नहीं चुना चाहिए. आओ खेलें. सही या गलत का चैन करें. स्कूल में सुरक्षा. स्कूल वह इस्थान है जहां हम पढ़ना, लिखना, खेलना, साजा करना तथा एक दूसरे का सहयोग करना सीखते हैं. हमें हमेशा स्कूल के नियमों का पालन करना चाहिए. अन्यता कोई कमभीर दुरगटना हो सकती है. स्कूल में सुरक्षित रखने के नियम निमनिक हैं. मेश पर खड़ा नहीं होना चाहिए. कक्षा में चारों और नहीं दोड़ना चाहिए. दूसरों से जगड़ा नहीं करना चाहिए. प्रयोक्षालाओं में नहीं जाना चाहिए. किसी भी चोट, जगड़ा या दुरगटना के बारे में कक्षा के अध्यापक को सूचित करना चाहिए. प्रात्मिक चुकिस्था कभी कभी सावधानी बरतने के बावजूद भी दुरगटनां हो ही जाती हैं. गंभीर दुरगटना से बचने के लिए हमें प्रात्मिक चुकिस्था का प्रबंध करना चाहिए. किसी दुरगटना के दौरान किसी पीडित को अस्थाई रूप से किंतु तुरंत आराम पहुंचाने में दी जाने वाली साहता प्रात्मिक चुकिस्था कहलाती है. वह व्यक्ति जो प्राथमिक चिकिस्सा देता है उसे चाहिए कि चान्ती रखें, पून वाले घाओ को धुएं और उस पर पट्टी बांधें घबराएं नहीं, पीडित को इधर उधर ना भगाएं आओ खेलें आओ देखते हैं कि आपने क्या सीखा इन चित्रों को देखें, ये उस व्यक्ति की प्राथमिक चिकिस्सा के चर्णों को दर्शाते हैं, जिसकी उंगली कट गई हो लेकिन ये चर्ण गडबड हो गए हो, इन्हें सही क्रम में वेवस्थित करें हमने क्या चड़्चा की? सुरक्षा के नियम हमारी सुरक्षा के लिए बनाए गए हैं दुरघटनाओं से बचने के लिए सुरक्षा के नियमों को अपनाना चाहिए चाकू, कैची, आग तथा बिजली का परियोग करते समय साथधानी बरतनी चाहिए दुरघटनाओं से बचने के लिए यातायात के नियमों का पालन करना चाहिए स्कूल और कख्षा में चोटों और दुरघटनाओं से बचने के लिए सुरक्षा के नियमों को अपनाना चाहिए किसी दुरघटना के दौरान किसी पीडित को आइस्थाई रूप से किंदू तुरंत आराम पहुँचाने में दी जाने वाली साहिता प्रातमिक चिकिस्सा कहलाती है